हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का स्वागत है magnet brains Hindi medium में, जो आपको प्रोवाइड करता है सातवीं से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर या दो चैप्टर आपको फ्री कराएँ और उसके बाद कह दिया जाए भाई इसके लिए कोई सब्सक्रिप्शन लो, किस तरह का कोई चार्ज पे करो, तब जाके आपको कंप्लीट वीडियोस मिलेगी। तो भाई ऐसा यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ आपको मिलता है best quality content, complete content, और इसके लिए आपको किसी तरह का कोई भी चार्ज नहीं पे करना। भाई ये तो बहुत अच्छी बात। चलो इसी बात के साथ करते हैं आज के सेशन को स्टार्ट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं प्रायिकता चैप्टर, जो कि कक्षा 10वीं का पार्ट 15 है, और आज हम इसमें स्टार्ट करने वाले हैं प्रश्नावली 15.1। इससे पहले के उदाहरण जो थे वो हमने कंप्लीट कर लिए, 1 से 13 तक उदाहरण थे वो हमने बिल्कुल कर लिए हैं बेहतरीन तरीके से। जिसने नहीं देखे तो वो लास्ट लेक्चर्स जरूर देख लेना। ओके, और उससे पहले हमने इस चैप्टर के एक फुल कॉन्सेप्ट वीडियो को भी Cover किया था, जिसके अंदर हमने इसके सारे रूल रेगुलेशन पढ़े थे, यानी ये प्रायिकता होती क्या है, उसका मेन फॉर्मूला क्या है, और उसके बाद उसमें जो हमारे सिक्के हैं उसको कैसे हम उसके घटनाएँ निकाल पाते हैं, कुल घटनाएँ, और पाशों के बारे में पढ़ा था, और उसके बाद हमने कार्ड्स यानी कि ताश के पत्तों के बारे में पढ़ा था। ठीक है, इनके बारे में बेहतरीन जानकारियां प्राप्त कर चुके हैं। जिसने आ, जिसने वो वीडियोस नहीं देखी तो जरूर देख लेना। ओके, तो भाई वो वीडियो देखोगे फुल कॉन्सेप्ट वाला, उसके बाद मजा आ जाएगा, फिर चीज़ें बहुत आसान लगने लग जाएगी। फिलहाल यहाँ पर भी चीज़ें मैं एक्सप्लेन करता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, कोई नहीं, करते हैं सेशन को स्टार्ट और देखते हैं किस किस टाइप के क्वेश्चन और कैसे इसको भी बड़े आराम से हम सॉल्व करने वाले हैं। ओके, चलो भाई देखते हैं यहाँ पर पहला क्या रहता है। तो पहले क्वेश्चन में निम्नलिखित कथनों को पूरा कीजिए। तो यहाँ पर ये कुछ कथन दे रखे हैं जो आपके कॉन्सेप्ट को भी और मजबूत करने वाले हैं। तो ये कथन क्या कहता है, तो कथन कहता है ई घटना ई का की प्रायिकता प्लस में ई नहीं की प्रायिकता बराबर क्या होगा, यानी कुछ होना और कुछ नहीं होना, इसकी प्रायिकता क्या होगी। तो याद रखना कुछ होना और कुछ नहीं होना, ये दोनों मिलके होता है एक, भाई ये दोनों मिलके होता है कुल एक होता है। इसको मैं इस तरीके से लिखता हूँ। चलो भाई एक आ गया, ये आ गया हमारे पास। तो यहाँ पर भाई क्या चीज़ें होती है कि हाँ और नहीं मिलकर कितना हो रहा है, टोटल एक हो रहा है। अब मैं बता दूं भाई कुल जो प्रायिकता होती है वो एक होती है, क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है कि जो प्रायिकता जो होती है इसका जो आंसर होता है वो कम से कम जीरो होता है और ज़्यादा से ज़्यादा एक होता है, इनके बीच में ही लाई करेगा। ओके, जब चीज़ें बिल्कुल कंप्लीट होगी तो एक होगा, और जब कुछ भी नहीं, मतलब मैं वो हो ही नहीं सकता, असंभव है, तो ज़ीरो होगा। डन, ये चीज़ होती है। तो यहाँ पर क्या है, फिलहाल हाँ और नहीं को जोड़ा गया है, यानी कि कहा जाए भाई जैसे हेड और टेल होता है, ठीक है भाई हेड और टेल की बात करें तो भाई हेड आना और टेल आना, ठीक है, या फिर हेड आएगा या फिर हेड नहीं आएगा, वही दो ऑप्शन है। अब इन दोनों में हेड नहीं आने का मतलब क्या होता है, टेल होता है। अब इन दोनों की प्रायिकता को जोड़ोगे तो क्या आएगा, एक बटे दो, एक और एक बटे दो, भाई एक ही आएगा। तो वही चीज़ यहाँ पर एक आ रखा है। डन। इसी तरह से हमेशा याद रखना, हमेशा भाई किसी की प्रायिकता होने की और नहीं होने की, उनका योग एक होता है। डन, चलो ठीक है। उसका नेक्स्ट है उस घटना की प्रायिकता जो घटित नहीं हो सकती, ऐसी घटना भाई कौन सी भाई, उस घटना की प्रायिकता जो घटित घटित नहीं हो सकती, पॉसिबल ही नहीं है घटित हो जाए, तो उसे क्या है, उस ऐसी घटना को क्या कहते हैं।
भाई ऐसी घटना कौन सी घटना हो तो ये क्या होगा भाई, जो घटित हो ही नहीं सकती, मतलब क्या असंभव घटना है। और वो कैसे है, तो जैसे कि मान लो एक झोला है और झोले के अंदर क्या है भाई, दो लाल बॉल है, तीन हरी बॉल है, ठीक है। अब कहा जाए उस झोले में हाथ डालो बिना देखे हुए और उसके बाद अंदर से एक बॉल निकाली और वो काली होनी चाहिए, भाई ये तो जादू हो जाएगा, वो तो कोई पॉसिबल ही नहीं है कि भाई दो लाल और तीन हरी बॉल के अंदर से काली बॉल आएगी कैसे, तो नहीं आ सकती भाई। जब नहीं आ सकती काली बॉल तो इस कंडीशन में वह तो असंभव है। तो ऐसी घटनाओं को असंभव घटना कहा जाता है, ऐसी घटना को असंभव, मैं ऐसी घटना को असंभव घटना कहलाती है। भाई ऐसी घटनाएँ जो होती है वो असंभव घटना कहलाती है। डन, कोई दिक्कत नहीं है, चलो भाई ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है उस घटना की प्रायिकता जिसकी घटित होने निश्चित है, जो घटित होगा ही होगा, कंफर्म। जैसे कि मान लो आपने क्या किया, एक झोले के अंदर चार लाल बॉल डाल दी, अब हाथ डाल के बोले भाई लाल बॉल निकालो, तो कंफर्म बात है चार लाल लाल ही निकलेगी, उसके अलावा कोई निकल ही नहीं सकता। तो भाई इसमें तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि भाई अंदर से हम जो बॉल निकाल रहे हैं वो लाल ही आएगी। डन। तो यानी कि इसकी जो प्रायिकता होगी वो 100% है, यानी कि मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी कितना है, तो भाई एक है तो एक ही आएगा इसका आंसर। अधिकतम प्रायिकता क्या होती है, एक होती है, एक से ज्यादा नहीं होती, तो इसमें निश्चित है, इसका मतलब इसकी प्रायिकता एक आएगी। डन, कोई दिक्कत नहीं। अब ऐसी घटना को क्या कहते हैं, तो ऐसी घटना को क्या कहते हैं, तो इसको हम कह सकते हैं निश्चित घटनाएं होती है। कौन सी होती है भाई, निश्चित, <coughs> भाई ये लिख दिया हमने निश्चित घटना, भाई निश्चित घटना कहा जाता है। या फिर इसमें हम एक और चीज लिख सकते हैं क्या, तो भाई इसे निर्धारित घटना भी कहा जाता है। भाई याद रखना इसे निर्धारित घटना भी कहा जा सकता है, ठीक है। भाई निर्धारित है चाहे निश्चित है, और ऐसी घटनाएँ का घटनाओं की जो प्रायिकता होती है वो एक होती है, क्योंकि ये तो कंफर्म है भाई, ये कंफर्म है, ठीक है। चलो भाई ठीक है, तो भाई आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन तो हो गए। इसके बाद आते हैं चौथे पार्ट पर। चौथा पार्ट कहता है किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकता का योग कितना होगा, यानी कि उस कोई भी घटना आपकी है उसमें सभी की प्रायिकता का योग कितना होगा। जैसे कि हम बात करें कॉइन, सिक्का उछालते हैं तो आएगा भाई हेड आएगा या टेल आएगा, तो भाई हेड की प्रायिकता क्या होती है, तो एक बटे दो, टेल की प्रायिकता एक बटे दो, इनका योग अगर कर दो तो कितना आएगा, तो एक आएगा, भाई एक आएगा। वैसे अगर हम पाशे की बात करें तो भाई एक से लेकर छह तक होता है, सबकी प्रायिकता क्या होती है, तो एक बटे छः, एक बटे छः सबकी होती है। अगर इन सबको जोड़ दिया जाए, <coughs> इन सबको अगर जोड़ दें तो जोड़ने पर कितना आएगा, तो भाई एक आएगा, क्योंकि इन सबको जोड़ते ही आ जाएगा भाई छः बटे छः आ जाएगा, जो कि कट के एक आ जाएगा, यानी कुल प्रायिकता जो होती है वो एक होती है। तो वही यहाँ पर कहा है, ऐसी किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं, सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकता का योग कितना होता है, तो भाई ये होता है एक, याद रखना, ठीक है भाई, ये एक होता है। जैसे हेड टेल दो प्रारंभिक घटनाएं हैं, इसका इनके प्रायिकता का योग कितना एक है, इस तरह से पासे का ये आ गया। डन। तो ये यहाँ पर कंप्लीट होता है फोर्थ पार्ट भी। उसके बाद देखते हैं पांचवा पार्ट क्या कहता है। तो ये पांचवा पार्ट ये कह रहा है कि किसी घटना की प्रायिकता से बड़ी या उसके बराबर होती है। भाई किससे बड़ी और किसके बराबर होती है? तो प्रायिकता जो होती है किससे बड़ी होती है? तो भाई जीरो से बड़ी होती है या बराबर होती है। जैसे हमने यहाँ पर लिखा है जीरो से बड़ी प्रायिकता होती है या फिर बराबर होती है, तो भाई जीरो से बड़ी या उसके बराबर होती है, तथा से छोटी और उसके बराबर होती है। किससे छोटी होती है? एक से, एक से छोटी होती है या उसके बराबर होती है, भाई यही होता है। डन। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। क्वेश्चन यहाँ पर ये समाप्त होता है और अब आते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं भाई अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। ओके चलो भाई ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट पे। हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित प्रयोगों में किन किन प्रयोगों का परिणाम संप्रायिक है, स्पष्ट कीजिए। मतलब कौन कौन सी पॉसिबल है उसके बारे में देख रहे हैं। तो एक ड्राइवर कार चलाने का प्रयत्न करता है, भाई एक ड्राइवर कार ड्राइवर जो है वो कार चलाने का प्रयत्न कर रहा है, ठीक है भाई। कार चलना प्रारंभ हो जाती है या कार चलना प्रारंभ नहीं होती है, इसकी प्रायिकता किस तरीके से निकाला जा सकता है? तो भाई जैसा कि इसने कहा है इसके परिणाम संप्रायिक है, मतलब कि कहना चाह रहा है कि इसके ऐसे परिणाम हैं जिसकी प्रायिकता निकाली जा सकती है। तो भाई बिल्कुल भाई इसमें हम कहेंगे कि प्रायिकता अगर निकाला जाए कि चलाने की प्रायिकता कितनी होगी, मतलब कि गाड़ी चल जाएगी, चलना की प्रायिकता कितनी होगी, तो यहाँ पे दो ही पॉसिबिलिटी, या फिर चलेगा या नहीं चलेगा। चलने की प्रायिकता क्या होगी, तो भाई एक बटे दो, और नहीं चलने की वो भी एक बटे दो होगी। डन, यही प्रायिकता होगी। तो यहाँ पर वही कह रहा है कि निम्नलिखित प्रयोग में से किन किन प्रयोगों का परिणामों का संप्रायिक स्पष्ट कीजिए, संप्रायिक है स्पष्ट कीजिए भाई। तो इसमें हम पहले वाले को कह सकते हैं कि भाई हाँ इसके जो परिणाम है वो संप्रायिक है, ये हमने स्पष्ट कर दिया किस अनुसार कि भाई इसकी प्रायिकता निकाली जा सकती है। तो इसके भाई इसमें मैं इसका आंसर लिख दूंगा, इसके जो परिणाम है सीधे मैं इसका परिणाम लिख दूंगा, वो क्या आएगा, तो भाई इसका परिणाम आएगा चलना, और नेक्स्ट आएगा भाई नहीं चलना। ठीक है भाई, या फिर चलना है या फिर नहीं चलना है, डन। चलो ठीक है, अब उसके बाद नेक्स्ट की बात करते हैं। एक खिलाड़ी बास्केटबॉल को बास्केट में डालने के प्रयत्न करता है, चलो ठीक है, वह बास्केट में बॉल डाल पाती है या नहीं डाल पाती है, तो यहाँ पर भी दो पॉसिबिलिटीज हो रही है, यानी इसके परिणाम भी हो रहे हैं। परिणाम क्या है, तो इसके परिणाम की बात करें तो यहाँ पर क्या होगा, बॉल डाल पाती है, बॉल नहीं डाल पाती है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे जो बॉल है डाल पाती है और बॉल नहीं डाल पाती है, नहीं डाल पाती है।
भाई यही दो पॉसिबिलिटीज होगी। डन, तो ये भी इसके आगे, तो इसके परिणाम भी संप्रायिक हैं। डन डन भाई। नेक्स्ट की बात करें, एक सत्य असत्य प्रश्न का अनु, अनुमान लगा लगाया जाता है, उत्तर सही होगा या नहीं होगा, यानी यहाँ पर क्या है, इसके उत्तर सही हो सकते हैं कि नहीं हो सकते, इसको हम चेक करते हैं तो भाई बिल्कुल इसके परिणाम भी आपके संप्रायिक हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या चीज़ है, हमें नहीं पता इसमें कि वह सत्य है कि असत्य है, क्योंकि यहाँ पर ये अनुमान लगा रहा है, यानी इसको क्वेश्चन कन्फर्म नहीं है, ठीक है। इस अनुसार इसके परिणाम जो होंगे वो क्या होगा, वो होगा सत्य या फिर असत्य होगा। डन, तो ये हो गया। नेक्स्ट की बात करें, एक बच्चे का जन्म होता है, वह एक लड़का है या एक लड़की है। अब ये बच्चा जन्म होगा वो भी तो नहीं पता ना हमें कि भाई वो लड़का है कि लड़की है, तो इसके परिणाम जो होंगे वो क्या होंगे, तो इसके परिणाम भी हम लिख देते हैं भाई, ठीक है। इसके परिणाम भी लिखेंगे तो ये हमारे पास क्या होगा, तो इसके परिणाम में लड़का आएगा या लड़की, <coughs> सॉरी, ठीक है भाई। भाई इसके परिणाम भी क्या, लड़का हो या लड़की हो, तो ये इसकी पॉसिबिलिटीज होती है, ये इसके सैंपल स्पेस बन रहे हैं। सैंपल स्पेस पूछा था मतलब परिणाम संप्रायिक पूछा था, ये हमने ये निकाल चुके हैं। डन, तो भाई इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम आते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं भाई अगला क्वेश्चन क्या कहता है। चलो भाई बिल्कुल देखते हैं। हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये कहता है हमारे पास कि भाई फुटबॉल के खेलने का प्र, को प्रारंभ करते समय यह निर्णय निर्णय के लिए कि कौन सी टीम पहले बॉल लेगी, भाई कौन सी टीम पहले बॉल लेगी ये निर्णय लेना है। इस निर्णय को लेने के लिए इसके लिए एक सिक्का सिक्का उछालना एक न्यायसंगत विधि क्यों माना जाता है। भाई अब देखो इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि भाई अगर फुटबॉल का मैच हो रहा है, उसके बीच में स्टार्टिंग में भाई बॉल कौन स्टार्ट करेगा, इसके लिए बीच में टॉस किया जाता है। टॉस करना मतलब सिक्के को उछाला जाता है, तो सिक्के को क्यों यूज़ करते हैं, पासे को क्यों नहीं यूज़ कर लेते भाई, पासे को भी तो यूज़ कर सकते हैं, सिक्के को क्यों यूज़ करते हैं, तो वो इसलिए क्योंकि सिक्के के दो पहलू होते हैं, यानी या फिर आएगा हेड या फिर आएगा टेल, यानी या फिर आएगा चित या फिर आएगा पट, ये होगा हेड या टेल, यही आएगा। अब यह क्या पे क्या दो पहलू क्यों होते हैं, दो पहलू वाले को ही यूज क्यों कर रहे हैं, क्योंकि दो टीमें खेलती हैं, और जब दो टीमें खेल रही हैं तो उसमें आप एक ऐसा कॉइन ही, एक ऐसी चीज ही उछाल सकते हो जिसके दो पहलू हों, यानी या फिर पहले टीम जीते या फिर दूसरी टीम को जीते, यही होगा। तो भाई उसमें कॉइन जब उछाला जाता है या फिर हेड आएगा तो ये टीम जीत गई, टेल आएगा तो ये टीम जीत गई। तो वो इसलिए होता है क्योंकि टीमें होती है दो और सिक्के के पहलू होते हैं दो, इसीलिए सिक्के का यूज किया जाता है। ओके, तो भाई यहाँ पर सिक्के को सिक्का उछालना एक न्याय संगत क्यों माना जाता है, तो इसके लिए मैं यहाँ पर लिखता हूं हल। भाई दो टीम जो होती है, टीमों में पहले बॉल पहले बॉल लेने के लिए न्याय संगत, भाई पहले बॉल के लिए न्याय संगत जो होता है, ठीक है ना, सिक्के को उछालना इसलिए माना गया है। क्योंकि सिक्के के दो पहलू होते हैं। होते हैं भाई सिक्के जो होते हैं उसके दो पहलू होते हैं, और कौन कौन से होते हैं, या फिर होगा चित, या फिर होगा चित जिसे हम कहते हैं हेड, ठीक है, या फिर होगा, या फिर होगा टेल जिसे हम पट कहते हैं। भाई ये दो चीज होती है भाई, हेड होता है या फिर टेल होता है, ये चीज होता है। अब देखो क्या चीज है, दो टीमें हैं, दो चीजें चुननी है, ठीक है, तो दो चीजों, दो अगर इसके पहलू हैं तो उसे दो ही चीज टीमों को चुना जा सकता है कि ये आए चाहे ये आए, ठीक है। और यहां पर हम लिखेंगे चित्त की प्रायिकता, और प्रायिकता जो चित्त की होती है और जो प्रायिकता पट की होती है, ये दोनों बराबर होते हैं, ठीक है ना। ये पूरी इनकी संभावनाएं जो होती है, यानी हेड के आने की संभावना और टेल के आने की संभावना बराबर होती है और वो एक बटे दो होती है, ठीक है। तो भाई दोनों को तो भाई न्याय देना है, न्याय मतलब दोनों का भाई संभावना जो होती है बराबर होनी चाहिए, और बराबर के लिए हमें सिक्के को ही उछालना पड़ेगा क्योंकि इसके दोनों पहलुओं की प्रायिकता बराबर होती है, एक बटे दो, एक बटे दो यानी बराबर है। तो उन दोनों को हम न्याय करेंगे किससे, कॉइन से, कि भाई किसे पहले बॉल फेंकनी चाहिए। ओके, तो भाई इसका आप स्क्रीनशॉट लेते हो, क्वेश्चन यहाँ पर ये समाप्त होता है और आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं भाई अगला किस टाइप का है और कैसे उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व कर रहे हैं। ओके, चलो भाई देखते हैं। हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में कौन सी संख्या किसी घटना की प्रायिकता नहीं है? इनमें से कौन सी है जो घटना की प्रायिकता नहीं है? अब देखो घटना की प्रायिकता के लिए मैंने क्या बताया था आपको, तो भाई इसमें भी स्टार्टिंग में ही बताया था कि प्रायिकता जो होती है वो हमेशा जीरो से बड़ी या बराबर होगी या फिर एक से छोटी या बराबर होगी, ये होता है। अब देखिए जीरो और एक के बीच में कौन कौन से आपको दिख रहे हैं, तो भाई यहां से हम बात करें तो भाई तीन बटे में दो, क्या ये जीरो और एक के बीच में आ रहा है? तो भाई यहाँ पर जीरो और एक बटे के बीच में तीन बटे दो, दो बटे तीन आ रहा है। तो फटाफट तो पहले कमेंट करो कि दो बटे तीन आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो भाई कमेंट कर सकते हो आप कि दो बटे तीन इसकी प्रायिकता, ये दो बटे तीन का मान जो दो बटे तीन, अब इसको जब इसको निकालोगे तो क्या ये जीरो और एक के बीच में आ रहा है? तो भाई यहाँ पर देखा जाए तो दो बटे में तीन अब बोलोगे सर दो बटे में तीन, दो भी बड़ा एक से और तीन भी बड़ा एक से, मतलब ये भी बड़ा होना चाहिए। तो नो, ये बड़ा नहीं होगा। और ये क्यों नहीं बड़ा होगा? तो ये इसलिए नहीं बड़ा होगा क्योंकि इसमें जो अंश और हर है, हर मतलब जो बटे वाली संख्या दो बटे में तीन है, जब भी नीचे वाली संख्या जो हर होती है वो अगर ऊपर से बड़ी हो जाए, नीचे वाली संख्या बड़ी ऊपर वाली छोटी है, तो ये हमेशा एक से छोटा होगा, याद रखना, हमेशा एक से छोटा होगा। कैसे? तो भाई इसको भाग करके भी देख सकते हो आप। तो जैसे इसको दो को तीन से भाग करोगे तो भाई क्या कट रहा है, तो नहीं, तो जीरो पॉइंट लगाएंगे, फिर यहाँ जीरो आएगा, फिर तीन छिक अट्ठारह आएगा, यानी क्या जीरो पॉइंट सिक्स के अप्रॉक्स आ रहा है, मतलब ये तो हो गया एक से छोटा, यानी ये एक से छोटा है, यानी कि ये प्रायिकता इसके अंदर लाई कर रहा है, यानी ये ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। तो भाई ये ऑप्शन ठीक है, क्या एक ही सही हो सकता है? तो नहीं, ये एमसीक्यू क्वेश्चन नहीं है कि एक को टिक मारा बात खत्म, और भी चीज़ें ठीक हो सकती है। इसने बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्या किसी घटना की प्रायिकता नहीं है। भाई नहीं वाला पूछा था, तो ये हमने हाँ पे क्यों टिक लगा दिया? भाई ये तो है, भाई ये वाला तो है, ठीक है भाई ये वाला है, भाई हमने देख लिया ये है। अब आते हैं नहीं वाले के लिए, तो हमें पता है जीरो से एक के बीच में ये भी आ रहा है और ये भी आ रहा है, क्योंकि ये भी जीरो पॉइंट सेवन है, ये भी एक से छोटा है, ठीक है, और जीरो से बड़ा है तो ये भी आ रहा है। अब रही इन दोनों की बात, इन दोनों की बात करें तो इनमें क्या होगा, तो यहाँ पर एक दिख रहा है हमें एक पॉइंट पाँच, वो भी माइनस का, क्या इसमें कुछ माइनस है? तो जहां आपको माइनस दिख दे दिख जाए मतलब वो नहीं है, बात खत्म, यानी कि ये तो प्रायिकता बिल्कुल भी नहीं है। और यही हमें पूछा था कौन सी प्रायिकता नहीं है, तो ये आपका आ चुका है। अब बोलेंगे सर ये पंद्रह परसेंट भी तो है, पंद्रह भी तो हमारा जीरो से और एक से बड़ा होता है, भाई जीरो और एक के बीच में तो पंद्रह लाइन नहीं, भाई बिल्कुल सही बात है, जीरो और एक के बीच में पंद्रह लाइन नहीं करता, भाई पंद्रह तो इसके बीच में लाइन नहीं करता, लेकिन यहाँ पर सिर्फ पंद्रह नहीं लिखा था, पंद्रह परसेंट लिखा था। और परसेंट से क्या तात्पर्य है भाई, जहां आपको परसेंट दिख जाए इसका मतलब ये पंद्रह बटे सौ है, और जैसे पंद्रह को सौ से भाग करोगे तो ये आएगा जीरो पॉइंट वन फाइव आएगा। अब मुझे बता दो क्या ये जीरो और एक के बीच में आ रहा है? तो भाई बिल्कुल आ रहा है, यानी कि ये तीनों बिल्कुल सही प्रायिकता दर्शा रहे हैं, लेकिन ये बी ऑप्शन प्रायिकता नहीं दर्शा रहा, यानी हम यहाँ पर कहेंगे कौन सी घटना प्रायिकता नहीं है, तो भाई इसका बी ऑप्शन आता है, जिसको मैं दूसरे कलर से मार्क कर देता हूँ कि भाई यहाँ पर ये बी ऑप्शन इसका करेक्ट आता है, जो कि कह रहा है कि ये प्रायिकता नहीं हो सकती, मतलब ये संभव नहीं है। ओके चलो भाई ठीक है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं भाई अगले क्वेश्चन को, वो किस टाइप का है और करते हैं उसको भी बड़े आराम से सॉल्व। ओके चलो भाई आते हैं नेक्स्ट पे। ओके तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो अगला हमारा कह रहा है कि यदि पीई जो है वो है जीरो दशमलव जीरो पाँच, यानी ई की प्रायिकता आपको दे रखी है जीरो दशमलव जीरो पाँच। अब इसने कहा ई नहीं होने की प्रायिकता क्या होगी, भाई ई जब नहीं होगा उसकी प्रायिकता क्या होगी वो हम देखने वाले हैं। चलो भाई बिल्कुल देखेंगे। इसके लिए हमें एक छोटा सा फॉर्मूला पता होना चाहिए और वो हमें बिल्कुल पता है भाई, पहले आपने वीडियो देखी तो बिल्कुल पता होना चाहिए। तो यहाँ पर हमें पता है पीई बराबर होता है एक माइनस में पी ई नहीं, भाई पी ई नहीं जो होता है, ठीक है भाई ये चीज होता है। ओके, ये आ गया। या फिर इसी को हम लिख सकते हैं कैसे, तो इसको उठाकर इधर लाऊं तो पी ई नहीं कह सकते हैं। ओके, और बराबर में एक है और इसको उठाकर इधर ले आए तो भाई पी ई आ जाएगा। भाई इस दो तरीके से इस फॉर्मूले को लिखा जा सकता है, यानी इसको उठा के इधर ले आओ, इसको इधर ले आओ, ऐसे भी करा जा सकता है। डन। हमें इसमें क्या ज्ञात करना है, नहीं वाला ज्ञात करना है, यानी नहीं वाले को यहाँ रखा और अब देखते हैं क्या होने वाला है। तो भाई इसके अंदर क्या है, एक और चीज मैं आपको बताऊं, जो ये नहीं वाला होता है, नहीं, इसको हम लिखते हैं पी ई डैश से। भाई नहीं को इस डैश से लिखा जाता है। ओके, डैश का मतलब ही नहीं होता है। और ये कैसे निकल रहा है, तो भाई एक माइनस में बी ई, भाई सेम फॉर्मूला दोबारा लिख दिया, लेकिन ये शॉर्ट फॉर्म में ये थोड़ा बढ़िया बढ़िया मजेदार सा दिख रहा होगा, तो भाई बिल्कुल। अब इसके बाद इसमें हम इसकी वैल्यूज को रखते हैं जिससे कि ये हमारा ई नहीं निकल पाएगा। तो हम देख पा रहे हैं भाई एक माइनस में <coughs> जीरो पॉइंट जीरो फाइव, भाई ये आ गया। एक में से इसको घटाएंगे और ये आंसर आएगा। अब इसको घटाते हैं और देखते हैं कितना है। तो एक में से जैसे ही हमने इसको घटाया तो ये आ रहा है जीरो दशमलव नौ पाँच आ रहा है। भाई कितना आ रहा है, जीरो दशमलव नौ पाँच आ रहा है, जो कि पी ई डैश आ गया है। यानी अब हम कहेंगे ई नहीं की प्रायिकता, भाई इसकी जो प्रायिकता है ये कितनी आ रही है, तो ये आ रहा है भाई जीरो दशमलव नौ पाँच। डन। तो ये इसका आंसर आ चुका है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं भाई अगला किस टाइप का क्वेश्चन है और कैसे उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व करने वाले हैं। चलो भाई देखते हैं। हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हम देख पा रहे हैं एक थैले में केवल नींबू के महक वाली मीठी गोलियां हैं, मतलब एक थैली है उसमें नींबू की महक वाली मीठी गोलियां हैं, ठीक है भाई। अब उसके बाद भाई मालिनी बिना थैले में झाके उसमें से एक गोली निकालती है। भाई इसमें क्या कहना है, एक थैली में केवल नींबू की महक वाली मीठी गोलियां हैं, ठीक है। अब इसमें उस थैली में से बिना देखे निकाला है। अब भाई इसकी क्या प्रायिकता है कि वह निकाली गई गोली संतरे की महक वाली होगी और उसके बाद क्या है, नींबू की महक वाली होगी। भाई ये दो चीजें हैं। अब देखो क्या चीज हो रहा है, जैसा कि हमें मालूम है उसके अंदर भाई गोलियां कितनी हैं, तो यहां पर मैंने लिखा हल और इसके अंदर हमने लिख दिया थैले में <coughs> में नींबू की महक, भाई नींबू की महक वाली क्या है भाई, नींबू की महक वाली मीठी गोलियां हैं, तो हमने यहां पर लिख दिया भाई मीठी गोलियां हैं।
ठीक है भाई, ये आ गया नींबू की महक वाली मीठी गोलियाँ उस थैले में है, डन। अब इसमें कहा गया प्रायिकता बतानी है कि भाई फर्स्ट वाला, भाई फर्स्ट पार्ट की बात करते हैं तो प्रायिकता हमें बतानी है संतरे के की महक वाली। अब ये देखिए क्या चीज़ है, इसने क्वेश्चन में कहा है कि एक थैले में नींबू के महक वाली कुछ मीठी गोलियाँ हैं। अब उसके अंदर बिना देखे एक हाथ डाल के एक गोली निकाली और गोली जो निकाली है वो गोली संतरे के महक वाली होने की क्या प्रायिकता है। तो भाई जब उसमें नींबू के महक वाली तो संतरे के महक वाली तो आ ही नहीं सकती, जब नहीं आ सकती तो इस कारण से क्या होगा, ये तो असंभव वाली बात है। और असंभव घटना को की प्रायिकता क्या होती है, तो इसकी प्रायिकता हो जाएगी शून्य। <coughs> इसकी प्रायिकता शून्य हो जाएगी क्योंकि इसमें हम देख पा रहे हैं संतरे की महक वाली जो है वो है ही नहीं, तो हमने इसकी प्रायिकता को शून्य लिख दिया। डन। तो पहला यहाँ पर समाप्त। और आते हैं दूसरे की बारी। दूसरे में हम देखते हैं नींबू के महक वाली। अब यहाँ पर लिखेंगे, <coughs> ये लिख दिया हमने नींबू, नींबू की महक वाली। अब जो गोली है अंदर से हमने निकाली वो नींबू के महक वाली निकलने की क्या प्रायिकता है। अब देखो थैले के अंदर नींबू के महक वाली गोली है, अब हाथ डाल के गोली निकालो और वो नींबू के महक वाली निकले, ये तो भाई बिल्कुल है भाई, जब नींबू की महक वाली है तो वही निकलेगी, उसके अलावा दूसरी थोड़ी निकल जाएगी, तो ये तो हंड्रेड परसेंट श्योर है, मतलब ये तो निश्चित बात होगी। जब निश्चित बात तो बात होगी, इसका मतलब इसकी प्रायिकता जो होगी वो एक आ जाएगी। भाई इसकी प्रायिकता क्या है, एक आ चुकी है। डन। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, क्वेश्चन यहाँ पर ये समाप्त होता है। और आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं भाई अगला किस टाइप का क्वेश्चन है और कैसे उसको भी बड़े आराम से हम सॉल्व कर रहे हैं। ओके चलो भाई देखते हैं। ओके तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो प्रश्न नंबर सात है अगला, और इसमें हम देखते हैं यह दिया हुआ है कि तीन विद्यार्थियों के एक समूह में दो विद्यार्थियों के जन्मदिन एक ही दिन न होने की प्रायिकता ये दे रखी है। भाई मतलब क्या है भाई, तीन विद्यार्थी हैं, इनमें से कोई दो विद्यार्थियों के एक ही दिन बर्थडे आना, बर्थडे मतलब जन्मदिन आना, ठीक है, उसके न होने की प्रायिकता ये है, मतलब एक ही दिन बर्थडे नहीं होने के चांसेस इतने हैं, ठीक है। अब इसने कहा इसी इसकी क्या प्रायिकता है कि इन दो विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन हो, एक ही दिन होने की प्रायिकता क्या होगी। तो यहाँ पर देखिए क्या होने वाला है, यहाँ मैंने लिखा हल और इसमें लिखा भाई क्या प्रायिकता हमें दे रखी है तीन विद्यार्थी में से, तीन में से दो विद्यार्थी, तीन में से दो विद्यार्थियों की प्रायिकता, विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन होने की प्रायिकता भाई ये दे रखा है भाई दो तीन में से दो विद्यार्थी के एक ही दिन जन्मदिन होने की प्रायिकता जो दे रखी है वो 0.92 है, ठीक है। अब भाई इसी को मैं लिख दूं भाई, इसी को लिख सकता हूँ पी ई लिख देता हूँ जो शॉर्ट फॉर्म में हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा 0.092, ये कितना है 992 है भाई, ये इतना हमें दे रखा है, डन, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसने कहा है भाई ऐसा नहीं होना चाहिए, भाई इसने क्या कहा है तीन में से दो विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन नहीं होना चाहिए। अच्छा ये बात हो रही थी नहीं होने की, तो एक ही दिन ना होने की, भाई इसमें ना लिखना पड़ेगा, ना नहीं छोड़ सकते हम, भाई हमने नहीं पढ़ा था ना होने की प्रायिकता आपकी इतनी थी, तो ना होने की प्रायिकता ये होगी। अब इसमें हम करेंगे भाई प्रायिकता हमें निकालनी है दो विद्यार्थियों का का जन्मदिन, दो विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन होने की, ठीक है भाई। इसकी प्रायिकता क्या होगी, तो भाई पी से प्रायिकता है, इसकी प्रायिकता क्या होगी, तो इसके लिए बात की जाए तो इसको हम लिखेंगे ई डैश। भाई ई डैश मतलब ये नॉट की बात नहीं की बात कर रहा है, और ये कैसे निकलता है, अगर नहीं की बात कर रहे हैं तो ये निकालने के लिए एक में से हाँ को घटाना पड़ेगा। अब इसके लिए हम देख पा रहे हैं भाई पी ई डैश जो निकलेगा मतलब नहीं वाला वो कितना निकल रहा है, तो एक में से हमने घटाया 0.992 घटाया, और इसको हमने घटाते ही लिख दिया भाई 0.008, भाई ये आ गया है पी ई डैश, डन। तो ये इसके सामने आंसर आ चुका है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर होता है। ओके, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं भाई अगला किस टाइप का क्वेश्चन है और कैसे उसे बड़े आराम से हम सॉल्व कर रहे हैं। ओके, चलो भाई ठीक है। हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, तो भाई ये क्वेश्चन कहता है कि भाई एक थैले में तीन लाल और पांच काली गेंदें हैं। एक थैला है उसमें तीन लाल है और पांच काली गेंदें हैं। चलो ठीक है, इस थैले में से एक गेंद यदाचित निकाली गई, मतलब बिना देखे हुए निकाली जाती है। इसकी क्या प्रायिकता है कि गेंद जो निकाली गई है वो लाल होगी या फिर लाल नहीं होगी, ये दो चीज़ें। चलो कोई बात नहीं, इसको हम हल करते हैं। उसके लिए हम सबसे पहले लिखते हैं यहाँ पर हल, <coughs> और इसमें हमने लिख दिया भाई लाल गेंदों की संख्या, भाई लाल गेंदों की संख्या, भाई लाल जो गेंद है उनकी संख्या के बारे में बात करते हैं। भाई लाल गेंदें जो है उनकी संख्या के बारे में, तो लाल गेंदें कितनी हैं, तो भाई यहां पर हम देखा तीन। उसके बाद काली गेंद की बात करते हैं, काली गेंदों की संख्या भाई ये कितनी है, तो काली गेंद की बात की जाए तो ये पांच है। अब यहां पर हम कहेंगे कुल गेंद कितने होंगे, भाई कुल गेंदों की संख्या ये हमने देख लिया भाई आठ आ गया, इतनी बात तो हो गई है। उसके बाद क्वेश्चन में कहा गया इनमें से यदाचित एक बॉल निकाली गई है और वो बॉल लाल होने की प्रायिकता, यानी पहले की बात करते हैं भाई, प्रायिकता हमें निकालनी है लाल की, लाल बॉल की प्रायिकता निकालनी है, ठीक है। तो इसके लिए क्या होगा, तो इसके लिए हम लिखेंगे भाई लाल गेंदों की संख्या, भाई लाल गेंद जो है उसकी संख्या की बात करते हैं। उसके बाद बटे में क्या आएगा, भाई लाल गेंद है उसकी संख्या, उसके बाद बटे में की बात की जाए तो बटे में आएगा <coughs> इसके बाद हम इसमें लाल गेंदों की संख्या, नीचे आएगा कुल संख्या, भाई नीचे तो कुल होता है तो कुल गेंदें कहेंगे, तो कुल यहां पर हम देखते हैं भाई कुल गेंदों की संख्या की संख्या, ठीक है भाई, कुल कितनी गेंदें हैं उनकी गेंदों की संख्या की बात कर रहे हैं, डन, चलो ठीक है। अब भाई यहाँ पर हमने देखा लाल गेंदें जो हैं कितनी हैं, तो लाल गेंदें तीन है, ठीक है, और कुल गेंदें कितनी है तो आठ है, तो तीन बटे आठ, ये आंसर आ गया किसका, लाल वाले का, डन। अब बात करते हैं सेकंड पार्ट की, तो इसमें कहा गया है लाल नहीं होने की, भाई कौन सा लाल नहीं, नहीं की प्रायिकता, तो भाई जब भी लाल नहीं यानी नहीं वाला सेंटेंस आता है तो इसको लिखते हैं हम एक माइनस में पी लाल, यानी जो लाल की प्रायिकता है उसको एक में से घटा देंगे, आ जाएगा नहीं वाला। तो इसको मैं घटाता हूं तो कितना आ रहा है, तो एक में से घटाया तीन बटे आठ। <coughs> अब इसमें एलसीएम लेके घटाएंगे तो आठ एकम आठ आएगा और आठ में से तीन गया, भाई आठ आएगा और माइनस तीन आएगा, यानी ये पाँच बटे आठ आ रहा है। भाई पाँच बटे आठ आ गया, जो लाल नहीं होने की प्रायिकता है, इतना ही आ चुका है। तो आप अब इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो कि भाई इस क्वेश्चन में लाल गेंद की प्रायिकता क्या है और लाल नहीं होने की प्रायिकता क्या है, वो हम निकाल चुके हैं। अच्छा एक और चीज, लाल नहीं मतलब क्या होगा, तो लाल नहीं मतलब काली गेंद होगी। तो यही चीज <coughs> आपकी काली गेंदों की संख्या भी अगर कहता कि काली गेंदों की प्रायिकता ज्ञात कीजिए तो भी यही आंसर आता है। ओके, तो भाई इसी के साथ ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके, और इसी के साथ आज का सेशन यहाँ पर समाप्त होता है। आज हमने कुल आठ क्वेश्चन इसके कंप्लीट कर लिए हैं और इसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम करने वाले हैं इसके आगे के क्वेश्चंस, और वो भी बेहतरीन बेहतरीन है, तो उसको वो भी बिल्कुल मत मिस कीजिएगा, उसको भी साथ में देखते रहिएगा। ओके, तो नेक्स्ट क्लास में जरूर Next Video देखिएगा, इससे आपकी कंटिन्यूटी बनती रहेगी और सभी क्वेश्चन आपके बिल्कुल क्लियर होते जाएंगे। डन, चलो भाई ठीक है। तो इसके बाद मैं फाइनली आपको बताना चाहता हूं मैग्नेट ब्रेन के बारे में। तो भाई मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं एक दो चैप्टर फ्री उसके बाद पैसा, तो भाई ऐसा यहाँ कुछ नहीं है। यहाँ आपको मिलता है बेस्ट क्वालिटी कंटेंट, यानी कि हाई क्वालिटी एजुकेशन, और वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री। और कौन कौन से कोर्सेज हमारे <coughs> अवेलेबल है, सॉरी, तो यहाँ पर हमारे जो टॉप कोर्सेज जो अवेलेबल हैं वो आप देख सकते हो। CBSE हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों ही अवेलेबल है। साथ ही साथ एंटी कंपटीशन लेवल के एग्जाम की प्रिपरेशन भी करवाई जाती है, जो कि आप देख सकते हो। N T S C, Olympiad, C U T, I T J, NEET, UP board, BIHAR BOARD भी की भी स्पेशल क्लासेस है।
उसके बाद उस पर spoken English, banking service, RRB, SSC, UPSC, GIB, CIB, इस तरह के कॉम्पिटिटिव लेवल के एग्जाम की प्रिपरेशन भी करवाई जाती है। डन, चलो ठीक है। <clears throat> उसके साथ साथ आप हमारे साथ हमारी वेबसाइट के साथ भी जुड़ सकते हो, जो कि है W W W dot magnet brains dot com. और इस वेबसाइट के अंदर आपको मिलता है पूरा कोर्स बिल्कुल अरेंज फॉर्म में, और वो भी बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से। भाई अरेंज और सिस्टमेटिक मिलने वाला है, यानी अब आपको कोर्स के अंदर कोई भी वीडियो इधर उधर ढूँढने की जरूरत नहीं, हर चीज़ बिल्कुल अरेंज मिलेगी और उसके लिए आपको आना पड़ेगा हमारी वेबसाइट पर। और साथ ही साथ सेम चीज़ आपको मिलती है मोबाइल एप्लीकेशन मैग्नेट ब्रेन पर। मैग्नेट ब्रेन का एक मोबाइल एप्लीकेशन भी गूगल प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हो और वहाँ से आप इसको भी एक्सेस कर सकते हो। डन, चलो भाई ठीक है। उसके बाद फाइनली भाई और चीज़ें क्या है, जैसे आप हमारे साथ यूट्यूब पर जुड़े हो वैसे आप वेबसाइट पर भी जुड़ सकते हो, और उसी के साथ साथ आप हमारे साथ फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हो और यहाँ पर भी बहुत इन्फॉर्मेटिव, इन्फॉर्मेटिव चीज़ आपको मिलती रहेगी। ओके चलो भाई, और चाहते हो आप कोई एक्स्ट्रा बुक्स लेना जिससे आपके, आप अपनी तैयारी को और बेहतरीन करना चाहते हो, तो उसके लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर आप क्लिक कीजिए, वहाँ पर एक लिंक है उस पर क्लिक करोगे तो वहाँ पर एक फॉर्म होगा, उसको फिलअप कर देना और उसके बाद आप, आपको जो भी बुक की रिक्वायरमेंट है वो वहाँ पर फिल कर देना। उसके बाद मैग्नेट की टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेगी और आपको बुक प्रोवाइड करने में हेल्प करेगी। डन, चलो भाई ठीक है। तो इसके बाद फाइनली आपको बताना चाहता हूँ कि भाई इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड सर्कल में, रिलेटिव में या फिर जान पहचान में जो भी हैं जो इन कक्षाओं में पढ़ते हैं या फिर इनमें से किसी भी सब्जेक्ट को, कोर्स को स्टडी कर रहे हैं, उनको ये चीज़ें शेयर कीजिए जिससे भाई उनको भी इसका फ़ायदा मिल पाए। भाई आपको फ़ायदा मिल रहा है, उनको भी फ़ायदा मिले तो बहुत अच्छी बात होगी। ओके, तो फाइनली ये कि भाई इस अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहिए। Okay bye, thank you.